lakhneet को सपोर्ट करने वाले लोगों को भी कल नीतू की ये चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, जिस पर लोगों ने नीतू पर सवाल उठाया। वहां कुछ लोगों ने गलत तरीके से रिप्लाई भी किया, लेकिन आइए देखते हैं कि पूरा मामला क्या है। दरअसल कल 15 दिसंबर को नीतू की और लखन की रिंग सेरेमनी की सेकंड एनिवर्सरी थी, जिस पर नीतू ने कुछ फ़ोटोज़ शेयर की। वहां पर फ़ोटोज़ के साथ में उन्होंने अपनी फैमिली के बारे में भी लिखा। मम्मी, बहनों और ननंद के साथ में फ़ोटो शेयर की, साथ में उनके लिए अलग-अलग thanks भी बोला। इस पर लोगों ने वहां पर कमेंट करना शुरू कर दिया कि एक कम से कम फॉर्मेलिटी के लिए अपने सास ससुर का या ससुराल वालों का तो फ़ोटो डाल ही देती। इस पर नीतू ने रिप्लाई किया कि जो दिल में हो वो होना चाहिए, फ़ोटो की ज़रूरत नहीं होती फॉर्मेलिटी निभाने के लिए। यानी कि नीतू का ऐसा रिप्लाई था कि प्यार दिल में होना चाहिए, फॉर्मेलिटी की ज़रूरत नहीं होती, जिसपे कुछ लोगों ने नीतू का साथ दिया। लेकिन वहाँ पर जो मोस्टली कमेंट आ रहे थे उसमें यही कहा जा रहा था कि ऐसा क्यों, अपने इन लॉज का फ़ोटो आपने क्यों नहीं लगाया। हालांकि काफ़ी लोग इस इमोशनल हो रहे हैं कल की पाई और भम्मू की वीडियो को देखने के बाद में, लेकिन जिस तरीके से नीतू ने ये किया है उस तरीके से नीतू पर भी अब सवाल उठने लगे हैं कि हमेशा ये शो ऑफ क्यों करना कि तुम्हारे लिए तुम्हारी मम्मी ही ज़रूरी है या फैमिली ही ज़रूरी है। हालांकि ये चीज़ें देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और पहले जब शादी नहीं हुई थी और शादी के बाद भी काफ़ी टाइम तक ये चीज़ें देखी गई है कि भम्मू पाई के साथ में नीतू का जो रिलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, बॉन्डिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी और नीतू उनको काफ़ी अच्छी तरीके से, अ, जो है साथ में उनके बातें करती हुई और उनकी फीलिंग भी शेयर करती हुई नज़र आती थी। लेकिन अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि नीतू ने उनको शेयर ही करना छोड़ दिया, उनके बारे में बात ही करनी छोड़ दी, तो वहाँ पर नीतू पर सवाल उठने लगे हैं कि ऐसा क्यों, और ये चीज़ें थोड़ी अटपटी भी लगती है। आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।